देखें, 7 दिसंबर से हमारा बिग बैस स्टार्ट हो जाएगा, 24 जनवे तकी चलेगा, 40-40-20 इसका मतलब इन्हों ने इसको छोटा किया है, अगले 2-3 महिनों में काफी सारे टोनामेंट से स्टार्ट होंगे, तो आप डे वाइस चलना, मैं हमेशा आपको एकी चीज इतना मैं समझ पा रहा हूँ, ठीक है, बाकी इनों ने और कुछ और्गनाईज नहीं किया, विकास बिग बैस को अब इनको उपर लेके जाना है, सेम जैसे मैंने बोला था कि, क्योंकि बाकी टोनामेंट से यह कंपीट नहीं करवाएंगे, इनको कोई व्यूवर्शिप नह हम देख रहे हैं, वो हमारे टाइम के इसाप से इनोंने रख था, इनको रखना ही पड़ेगा, यह सुबर नहीं रख सकते हैं, अगर इनको व्यूवर्शिप टे हैं तो, इंडिया टाइम के इसाप साही करवाना पड़ेगा, ठीक है, जैसे देर बज़े यह सब काई मचे मैं यहीं मान रहा हूँ कि अभी आने वाले टाइम में एक दो साल में हर एक लीग में मिलेंगे टॉप क्लास क्रिकटर है मैं लिक के दे रहा हूँ ठीक है इंटरनेशनल भी है शाइद इन्होंने डेवियर कर लिया था और इंग्लेंड के में प्लियर बनने वाले हैं सैम हिंस रन मशीन है आप मान के चलो और यहां रन बना के देंगे इन्होंने इंडिया के खिलाफ ऐसे फिनिशर काफी अची भूमिका निभाई है और यह मोस्ट प्रबली होबाट के लिए अज़ फिनिशर आएंगे मोस्ट प्रबली चटवे ना साथ में पर आएंगे और आपको मैश्विन करते हों मिलेंगे ठीक है मैं बार बार आपको अच्छे एस फिनिशर मेरे को टीम अच्छी दिख रही है ठीक है अच्छे ऑल राउंडर है कोरी अंडर्सन अब कहीं यूई या कहीं जा रहे हैं बड़ ठीक है खेल लेते हैं अईसा नहीं है भाई दस में एक दो मैच कोई भी खेल लेगा राईली मिल्रेद भी मेरेको प इसा नहीं होता ठीक है तो इंटरनेशनल में भी खराब कर रहे हैं विली स्टैकलेंड भी बहुत बड़ा गेंबाद नहीं है यह बॉलर डिफेंट बालर है पेट्री डूली काफी विकट लेता है और ठीक ठाक बैटिंग कर लेता है हीटिंग कर लेता है इंच्छा परजि अब देखा जाए तो बाकी के ठीक है कहीं ना कहीं ठीक ठाक बॉलर है इसी नहीं कोई खराब टीम नहीं है इंकि एकर बॉलिंग भाइस भी दिया जा और बैटिंग में यही है कि मैं डरमर तो ओपन करेगा बट आपको इस टीम में यह वाकई में देखें मैं यह सोचता अगर मैं यही से बता दे रहा हूं अगर यह फिक्स कर लेंगे कि मैं टीम डेट को पांच में पर बेजूँगा और मैं यही रहेंगे नीचे में गर यही तो इनकी टीम जानी जाएगी मतलब चेस के लिए आप जा सकते हो अगर यह वाकई में इस क्रम में भेज रहे हैं अगर मैं तीसरे पर आके वो करता है तो फिर वो नहीं होने वाला ठीक है तो यह बात हो गई और इनके पास दो अच्छे बॉलर हैं बाकी देखना पड़ेगा हाला कि यह सब इंटरनेस्टनल खेल चुके हैं तो यह टीम अच्छी है अच्छी टीम है लास्ट यह यह साहए जादा मार्केटिंग को सबोर्ट कर रहा था पर फिर भी हारेज इस फाल सागाप खाने सब भी नहीं दिख रहे हैं टीम अच्छी है पर सारी आपको टीम हम लोग देख लेते हैं फटापट ठीक है आप एक चीज और यादर रखनी होगी कि इस बीच आपके बहुत सारी आ पर मैं पर ही टोर्णामेंट खेलूगा तो यह एक मेंच चीज देखनी होगी जैसे जैन समिस का नाम लिखा पर यह बढ़ाग ले रहे हो सकता है कि वह कहीं और भी चला जाए खेंने हो सकता है कि इसने अल्रड़ी वही में नाम डाला हो सारी चीज मेरे को देखनी पड़ बट अभी मैं जो प्रडिक्शन कर रहा हूं बेज़ ओन टीम कर रहा हूं जो अभी की टीम है ठीक है तो लास्ट यर कौन से टीम जीती थी अपनी पर्थ जीती थी ठीक है तो कोई ऐसा ट्रिक नहीं है जोल डेविस कोई ऐस सच कुछ हो नहीं इस्टिवन समित खेलेंगे क्योंकि यह टेस्ट में चलेंगे ठीक है जॉर्डन सिल बहुत इच्छे क्रिकेटर है और काफी अच्छी बैटिंग कर रहे है नीचे में लास्ट यर अल्मोस एक मैस जिता जिया था जहां क्या अंपायर ने गलट डिसीजन दे दिया था वो बांडू लैंडर फिल्टर व दिख रहे हैं जॉर्ज फिलिप मेरे को पहले दिन से पसंद नहीं है यह सब दोमेस्टिक में परफॉर्म करेंगे इंटरनाइशनल तभी जिंदगी भी ने खेलता है इंसे लाग उना बना बना के होगा भी क्या भाई मैं तो पहले दिन से ही बोला हूँ इनको IPL में भी सेलेक्ट हो गए आपके साथ अफरिका के लिए तो मैं प्लेयर के नाम आपको इसलिए पहले बता देता हूँ कि जो सेलेक्ट होने वाला आप याद रखिए सीन अबार देखिए अपने धर्फी पर काफी अच्छा खेलते हैं हाला कि इंडिया में मरा गया है पता नहीं कैस इसलिए बहुत यंग एज हैं 22 देख साल के हुँगे मतलब इनकी बॉलिंग एक्षण मेरेको बहुत तगड़ी लग रही है बहुत स्ट्रोंग क्रिकटर है सेल वाटसन क्रिकटरी में यह जा सकते हैं और इन्होंने जो एक नबबे रंगी पारी खेली थी बहुत इसलो पी बहुत तगना गिनवाज है एज हो चली है बट एक्सपिरियंस है बेंट वर्यस भी अभी इंडियाग ट्रॉब टीम बहुत बहुत तगड़ी है अची बैटिंग भी करते हैं तो टीम बहुत बहुत बढ़ी है ठीक है देखा जाए तो इसी टीम बीट होगी पर्थ तो ला काफी अची बैटिंगे करते हैं जॉस इंग्लिश भी काफी अब इंटरनेशन खेल चुके हैं सेंचुरी मार के आ रहे तो हाँ भर भर के रन बनाएंगे सैम वाइट में ने अच्छा पदरसन किया है ठीक है बट ठीक लगते मेरे को बहुत बड़े प्लियार नहीं लगते कोई जानता भी नहीं था इंको और इन्होंने पर्ट को मैसेज जीता है नीचे में आतरके ठीक है एक मैच की इंडिया खेल चुके हैं मैं यह बोल रहा हूँ कि जो बंदा एक पर इंटरनेशनल खेल लेता है उसके लिए टोमेश की कासा में जाता है ठीक है क्योंकि उसने वह सारी चीज देख ली तो यह यहां और प्रदसन करेंगे अश्टनेकर प्रदसन करेंगे आपको मालूम ही आपको मालूम होगा अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं लांस मॉरीस का तो सेलेक्शन हो गया है टेस्ट में मैथ्थियो के लिए ठीक थीक था बैटिंग बॉलिंग एलेक्स घरी खेलेंगे नहीं जेक वैदरेल भी बस यह है कि खेलते हैं टाइम टाइम फिलिप सौल के लिए इसी का प्लियर था नहारी लिंसल भी इनको काफी नीचे बहए जा जाता है पर यह प्रदसन कर लेते हैं पर ठीक है अभी भी वह यह एवरेश टीम लग दिए है ट्रेविस एट खेलेंगे नहीं टेस्ट में खेलेंगे बैन में एंटीम के ऑफिस्पिनिंग और रहेंगे यह लास्ट जिर साइट इसमें नहीं खेले ते डार्शी शॉट इसमें आगे अड्लेड में पहले तो यह होबाट में थे हो सकता है यहां पर अच्छे लगते हैं मैं यह मानता हूँ कि प्लेयर को आप एक जगा मौका दो अप इंडिया में इसको ओपेन कराया जा रहा है पांच विकेट लिया है और लास्ट एरा आपको याद होगा शाय दिये काफी विकेट भी लिया थे यह तो कोई बहुत बड़ी टीम नहीं है ठीक है बर यह है कि तो अलग बात है जैसे यह दोनों यह तीनों अच्छे ओल्डाउंडर है ठीक है यह सब नीचे में आके मार सकते है पर फिर भी बाकियों के मुकाबले बस यह है कि मोमेंटम चाहिए करी स्टार्ट में इतना सुरू करी तो ठीक है अधरवाइस टीम कोई बहुत बड़ी टी अधर बड़ी बात है लेगी श्पिन करते है और काफी क्लास बैसमन है बहुत है इनको रेट किया गया था बट यह इंजर हो गया ठीक है नैतन मेंटमेंडर को कुछ खास पसंद नहीं है मीडियम पेसिंग अल्र राउंडर है जमान खान अभी पाकिस्तान में खेल रहे है उधार करने के लिए और भी खेल रहे है इसाथ बाइख सो ऑट display आघ करेंगे तो टीम यह 브리んड में पीक करेंगे इस इंस्टने में वीडियो खोलता हूं ताकि मैं तुरंत जो दिमाग में आ ils हैं वही आपको बता सकभ tidak पहले opener थे, बहुत आके मारते थे, फिर इनको नीचे भेजा गया, और नीचे भी प्रतरिसन कर रहे हैं, और ये फ्यूचर है उस्टेलिया के, ये बहुत बढ़िया प्रतरिसन कर सकते हैं, नाम याद रखे रहे हैं इनका, जॉस ब्राउन लास्ट ये यही थे, जो बहुत मो मारते हैं, इनोंने 100 में भी टीम को रेप्रेजेंट किया है, कालिक अपड़े के जो टीम थी, काफी अच्छे प्लियर हैं, ठीक है, माइकल नेसर विकट टेकर बालर है, टेस्ट में का सेलेक्शन चाहिद नहीं हुआ होगा, मैं फास बालिंग देख ले रहा हूँ, बालिं हर साल बहुत ज्यादा होते हैं, बढ़े किसी को खिलाते हैं, जैसर मैक्स में काफी रन बना के आ रहे हैं, ऑफ-spinning all-rounder है, टेस्ट मैश टाइप के प्लियर हैं, यहां भी रन बनाई लेंगे, मारनस को खेलेंगे नहीं, मैथियो कुनमेन अच्छा कर रहे हैं, ठीक है ल सारे all-rounder, और यह सब player कहीं नहीं मार देते हैं, और फिर वो अचानक से collapse कर जाते हैं, तो वो दोगो में आटको फाइडा मिलता है, ठीक है, इसके उपर बात में discussion करेंगे, टीम थोड़ी सी, एक-दो मैजन को खेल लेने दीजे, ठीक है, रेन गेर्स लास्ट यर की बहुत ख़़ा परदसन रहा है इनका, Harry Dixon, कोई बहुत बड़े player नहीं, Finch बदाई, retirement ले लिए, फिर यह खेलेंगे, पता नहीं, Sean Mars भी, अभी सब retirement हो चुका है, अब बदाई, इस ते कोई, BBL देखेगा, अब यह सब को 39-40 साल के हो गए, पर खेलते हैं, पता नहीं, Nick Madison भी खेल बनाते हैं, इसको तो आपको मालूमी होगा, अभी हाली में, मोटी सेंचुरी मारी है, 27-26 बॉल पे, और अभी टेस्ट में भी सेंचुरी मार के आ रहे हैं, तो यह थोड़ा मोटा मारेंगे, ठीक है, content decock का नाम पता नहीं, इसलिए बहुत खराब लगता है, आजकल तो मे मेरे को तो यहीं नहीं समझ में आरा, आप मशीन थोड़ी हो, अभी वल्ट कप खेले हो, 10 दिन सांती से बटके BBL में खेलते हैं, नई भाई, अम T10 भी खेलेंगे, अब मेरे को तो समझ में नहीं आता है, इसलिए परसनली यह सब मेरे को पसंद नहीं है, को सेमी फाइनल मे और यगर All-Rounder हैं, तो यह ठीक ठाक बॉलर हैं, एविल साधरलेंड तो इनको पदरसन करके देंगे, नीचे में यह मैच विनिक बारी खेलेंगे, याद रखियेगा, काफी इंप्रूव्मेंट है इनका, और यह जैक एडवर्स का, और दूनों ही इस साल अल अच्छा करे आपका विकट लेके देंगे, तो तीम अच्छी ड़री है, टीम ऐसी कोई खास खराब नहीं, क्योंकि ऐसे डिफेंट टीम में इनको मानूँगा, अगर केन रिचर्सन खेलते हैं, मुझी बर चेजरान खेलते हैं, तो यह क्या करेंगे, यहाँ खेल के मेरे को नहीं समझना टीक है, जो बंस, टेस्ट के प्लियर हैं, बट रन बनाते हैं, निकल अर्किन काफी क्लास क्रिकेटर हैं, यह भी रन बना किया रहे हैं, बट बड़ा कुछ वो नहीं है, यह टॉम रोजर से शुरू में मारते हैं, बीनारवाइ के कैंडिडेट, सैम हार पर भी हर साल यह सा बड़ा सेलेक्शन यह भी, हैंशार बले काफी अच्छा क्या खेल के आ रहे हैं, अच्छी वैटिंग भी करते हैं, व्यू वेबस्टर मेरे फेवरेट ट्रिकेटर हैं, मैं यही बोल रहा हूं, ऑस्टोरिया वाले इनको बरबाद कर रहे हैं, बहुत खराब कर रहे हैं, ब यहाँ खेलें के टी, यही बोल्राउन हा, टीम अच्छी है, हरसार अच्छी होते हैं, ऑपर इसब्सक्र प्लेयर है, नहीं है तो नहीं है, मैं इस से बेटर इंसरान उल्ला को समझता हूँ, समीन गूल इनके वास्बोलर हैं, ठीक है, इनके पास बहुत सारे फास्बोलर ऐ मेरे को नहीं समझ में आता है, इंडिया के खिलाव, इंडिया में भी जो ये मैचेस हुए, पागल की तरह है, मरा है, विकर्ट लेते हैं, अपर 10 ओर में 60-70-70 रंदे देते हैं, तो भाई, कोई बहुत बड़ा गेंदबाई, मेरे को तो नहीं लगता, परसनली, इससे बेटर बलकि अगर टीम की बात की जाएं, अगर ये सब क्रिकेटर एविलेबल हैं, और ये सारे क्रिकेटर खेल रहे हैं, तो यही टीम को मैच विन करा देंगे, आपको कुछ चाहिए ही नहीं फिर हैं, तो यह बात है, ऐसे नहीं बता जा सकता, देखेंगे एक बार, उपर उपर आपको डिफेंड में मदद करके देगा, लियाम डॉसन, इस सब अच्छे स्पिनर है, इनके मतलब अगर स्पिन बॉलिंग देखी जाए, तो ये मैच डिफेंड कर सकते हैं, अपने स्पिन से, बैटिंग वाइस मैं नहीं बोलको, बड़े नाम का तो मैं नहीं ले रहा हू पक्का है, ठीक है, और बैटिंग वाइस ये सब बस ठीक है, कोई वो नहीं है, इसमें रेखा जाए तो कोई Spencer Johnson अच्छे बॉलर है, खुन्मेंट ठीक ठाक बॉलर है, ठीक है, और इसके लाबा कोई Michael Neisser, अगर Spencer Johnson और Michael Neisser सुरू में विकट ले सकते हैं, ठीक है, और बैटिं इसमें कोई बहुत खास वाइटिंग तो है नहीं, इसको भी ऐसे डिफरेंट टीम आप मान सकते हो, ठीक है, ये कोई बहुत खास टीम तो नहीं लगरी मेरे को, ठीक है, पर ये दोनों पदले बाद जैसे हैं कि ये सब नीचे में बैट से आपको विन करा सकते हैं, ठीक है, शॉट का पसेशन हमेशा अच्छा रहेगा, ठीक है, ये तो भाई हमारी टीम ही रहेगी, ये भी काफी तगड़ी टीम में मेरे को कुछ बोलना ही नहीं है, ठीक है, मैच विन में आपके जॉड़न सिल्क आपको मैच विन करा सकते हैं, नीचे में आपके सीन बहुत टॉम क अधिया कुछ चीजने आपको समयाधि, बाकी जो होगा, देखाजाएंगा